नमस्कार, मैं हूं कोमल राव, आप देख रहे हैं NJP haryana. आज rajasthan के वरिष्ठ भाजपा नेता व पूर्व मंत्री डॉक्टर arun chaturvedi rewari में थे। Modi सरकार के 9 वर्ष का कार्यकाल पूरा होने पर भाजपा अपने मेगा जनसंपर्क अभियान की कड़ी में संगठन के अनुभवी नेताओं को विभिन्न जिलों में भेज रही है। डॉक्टर अरुण इसी सिलसिले में यहां पहुंचे थे। उन्होंने सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के 9 वर्ष के कार्यकाल में हुए कामों का जमकर गुणगान किया और बाद में स्थानीय पत्रकारों से बातचीत में Rahulgandhi, rajasthan के मुख्यमंत्री ashokgahlot और सचिन Pilot पर तीखे शब्द बाण चलाए। खास बात यह रही कि डॉक्टर अरुण ने किसी भी सवाल से कन्नी नहीं काटी, बल्कि तीखे सवालों के भी पूरी संजीदगी से जवाब दिए। किसी सवाल पर चुप्पी नहीं साधी। Modi का गुणगान करते समय चतुर्वेदी ने रक्षा क्षेत्र से लेकर घरेलू मोर्चे तक सुरक्षा संबंधित उपलब्धियों का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि Modi ने अपने कार्यकाल में एक और सीमा पर सुरक्षा सुनिश्चित की है, वहीं अब आतंकी धमाके अतीत की बात हो गई है। rahulgandhi पर तीखा कटाक्ष करते हुए कहा कि जो अपने आप को देश का नेता कहते हैं वह देश से नहीं जुड़ पाए और विदेश जाकर कलंकित करने का काम करते हैं। यहाँ यह बता दें कि बीजेपी ने अपने मेगा प्रचार अभियान की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की 31 मई की अजमेर रैली से की थी। इसके बाद पार्टी के सैकड़ों नेताओं की जनसंपर्क में ड्यूटी लगाई गई है। डॉक्टर arun chaturvedi 3 दिन हरियाणा में रहेंगे। भाजपा का संपर्क से समर्थन अभियान 30 जून तक चलेगा। इस दौरान 3 खास तारीखों को 3 बड़े आयोजन होने जा रहे हैं। पहला आयोजन 21 जून को विश्व योग दिवस पर होगा। दूसरा 23 जून को पार्टी के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी की पुण्यतिथि को होगा। इस दिन पीएम Modi 10 लाख कार्यकर्ताओं से वर्चुअल संवाद कायम करेंगे। इसी कड़ी में 25 जून को आपातकाल की कड़वी यादों को लेकर भाजपा नेता congress को घेरेंगे। इसी दिन पीएम Modi मन की बात करेंगे। चतुर्वेदी ने इन 3 कार्यक्रमों के अलावा एमएसपी, किसान सम्मान निधि, आंतरिक में भारी सुरक्षा, बिजली, पानी, अंत्योदय सहित कई विषयों पर प्रकाश डाला। चतुर्वेदी ने कहा, बीजेपी के सत्ता में आने के बाद देश में भ्रष्टाचार लगभग खत्म हो गया है। हर वर्ग के लोगों का केंद्र सरकार ध्यान रखने का प्रयास कर रही है। उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि भाजपा में Modi का अर्थ बड़ा है। Modi का मतलब एक साधारण कार्यकर्ता का पीएम पद तक पहुंचना है। उन्होंने कहा कि यह बात गलत है कि Modi ने rajasthan दौरे पर वहां के नेताओं को वेटेज नहीं दिया। चतुर्वेदी ने कहा कि हर नेता को बराबर सम्मान दिया गया और Modi की रैली में rajasthan के सभी प्रमुख नेता मौजूद थे। हमारा एक ही मकसद है, सबका साथ सबका विकास। एक सवाल के जवाब में डॉक्टर अरुण ने कहा, अगर वसुंधरा सरकार भ्रष्ट थी तो डिप्टी सीएम सचिन Pilot और ashokgahlot क्या कर रहे थे? वो उस पर कार्यवाही करते। अगर कार्यवाही नहीं की है तो अभी बेबुनियाद इल्जाम लगाना गलत है। आइए अब सुनते हैं चतुर्वेदी की प्रमुख बातें। वीडियो सुनने से पहले कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करना न भूलें।
हम कह सकते हैं कि 2014 में जब नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में मैं कह सकता हूँ लगभग 30 साल के बाद पूर्ण बहुमत की सरकार बनी और एक पर पार्टी की सरकार बनी। पहले दो हज़ार चौरासी पिचासी में एक सरकार पूर्ण बहुमत की बनी थी, उसके बाद 2014 में बनी। और सरकार में जिस तरह का निराशा का वातावरण चौदह से पहले था, देश में हर वर्ग में निराशा को धीरे धीरे व्याप्त होती जा रही थी। आंतरिक सुरक्षा के नाते सब अपने आप को असुरक्षित मान रहे थे। युवाओं में एक अनिश्चय का वातावरण था, सभी चीज़ों भ्रष्टाचार का बोलबाला था। रोज केंद्र सरकार के नए नए घोटाले निकल रहे थे, पूरा भारत इस तरह से एक स्थिति में सारा निकल के आ रहा था। चौदह में आने के बाद हम धीरे धीरे देखते हैं कि वातावरण में परिवर्तन की बात है। चौदह के युग में पहली बार ऐसा हुआ कि सामाजिक सुरक्षा की योजनाओं को लेकर के नरेंद्र मोदी जी ने पहले कालखंड में अपनी सरकार के काम शुरू किए, जहां एक तरफ सामाजिक दृष्टि से अंत्योदय जिस बात की हमने की थी, उस अंत्योदय के नाते से समाज के अंतिम पंक्ति में जो व्यक्ति खड़ा है उसको सब चीज़ों के ऊपर अधिकार मिले, बराबरी पर लेके आए, इसके प्रयास शुरू किए। वर्षों तक जिन्होंने गरीबी हटाओ की बात करते हुए राजनीति में आए और चुनाव जीते, वो गरीबी हटाओ के केवल नारे बोलते रहे, कभी उनके ध्यान में नहीं आया कि इस गरीब के घर में शौचालय बनना चाहिए। भारत के प्रधानमंत्री ने शौचालय की चिंता करके घर घर शौचालय का निर्माण का काम किया। जनधन खाते किसी गरीब को कभी नहीं था कि हम खाते बना सकते हैं, जनधन खाते का, और उसमें भी केवल इतना ही नहीं खाते खोलना, उसमें सब्सिडी के माध्यम से पैसा देना। और कोविड का जब कालखंड निकला तो हमने देखा कि डीबीटी के माध्यम से उसको जितने भी खाते खोले तो महिलाओं के खाते में पाँच पाँच सौ रुपये देने का, फिर अलग अलग रूप से डीबीटी के जितनी भी चीज़ें निकल रही हैं उन सब में पैसे का देने का, ये जनधन खाते के नाते से उस गरीब का भी सीधा खाता खोलने का काम किया। जिन्होंने बहुत बात की थी कि हम गांवों के विकास करने की बात करेंगे और देश में लगभग छप्पन साल तक देश के ऊपर राज करने का काम किया, वो घर घर में बिजली नहीं पहुंचा पाए। नरेंद्र मोदी जी ने सरकार में आते ही ये कहा था कि हम 2019 तक देश के प्रत्येक गांव में बिजली पहुंचाएंगे और 18 के आखिर तक 19 की डेडलाइन से पहले प्रत्येक गांव में बिजली पहुंचाने का काम नरेंद्र मोदी जी की सरकार के द्वारा किया। और अभी तय किया कि हम जल शक्ति मंत्रालय अलग बना करके हर घर नल से जल, पानी आम आदमी की आवश्यकता है और पानी के बिना सब कुछ सुना है, हमारे लंबे समय से इस बात की चर्चा हुई है। लेकिन पहली बार कभी अटल जी ने अपनी सरकार के समय नदियों को जोड़ने का प्रोजेक्ट को लेकर के आए, दुर्भाग्य से 2004 में सरकार रिपीट नहीं हुई, इस कारण वो प्रोजेक्ट नहीं चला। नरेंद्र मोदी जी ने हर घर नल से जल इस अभियान के तहत हर व्यक्ति के घर में पानी का टैप वाटर पहुंचे इसको सुनिश्चित करने का काम किया और उसको भी 24 तक हम पूरा करेंगे, इस लक्ष्य को लेकर के चल रहे हैं। ये दुर्भाग्य है कि कुछ जगह जहां भाजपा शासित राज्य नहीं है, दूसरे दलों की सरकार है, वो इन चीज़ों को स्लो डाउन करने में लग रही है।
ध्यान में आता है कि इसी दौर में हम आयुष्मान माध्यम के माध्यम से जो महिलाएं पहले चूल्हा जलाती थी, घर घर में गैस का सिलेंडर देकर के धुएं से मुक्ति देने का काम नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद जिस प्रकार से रोड का, नेशनल हाईवेज का नेटवर्क देश में खड़ा हुआ है, वो अद्वितीय है। इसके साथ साथ हम कह सकते हैं जो बॉर्डर स्टेट्स हैं हमारे, उन सब बॉर्डर स्टेट्स में भी सड़कें बना करके हम कैसे चीन, पाकिस्तान और ऐसी विषम स्थितियों के दौरान में हमारी सेना को हम सुगम कर सकते हैं, उसकी स्थिति खड़ा करके पूरा स्ट्रक्चर खड़ा करने का काम किया। तो हमने सामाजिक ढांचे को बनाने का काम भी किया, आधारभूत ढांचे को बनाने का काम किया। आंतरिक सुरक्षा के नाते से इसी देश में रोजाना आम आदमी भयाक्रांत रहता था। कभी दिल्ली में सीरियल ब्लास्ट हो रहे हैं, कभी जयपुर में सीरियल ब्लास्ट हो रहे हैं, कभी मुंबई में सीरियल ब्लास्ट हो रहे हैं, कभी बेंगलोर में सीरियल ब्लास्ट हो रहे हैं। उन सब सीरियल ब्लास्टों के कारण से आम आदमी आतंकित था, कब कहाँ बम ब्लास्ट हो सकते हैं। चौदह के बाद का दौर ऐसा आया है, उस दौर में अब किसी की हिम्मत नहीं कि किसी प्रकार की ब्लास्ट की सोच भी सके। कहीं छोटी सी भी घटना हुई, क्योंकि अब भारत की सरकार ऐसी है जो इस चीज़ों के ऊपर जीरो टॉलरेंस रखती है। इस जीरो टॉलरेंस की नीति के कारण से नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में अब ऐसे आतंक को पैदा करने वाले उन केंद्रों को भी समाप्त करने का काम किया, व्यक्तियों को भी, और ऐसे जो माइंडसेट्स हैं उन माइंडसेट्स को भी पूरी तरह से ख़त्म करने का और कानून के तहत कार्रवाई करने का काम नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लगातार चल रहा है। नरेंद्र मोदी ने कहा था कि हम भारतीय जनता पार्टी की नीति भी है कि भ्रष्टाचार के ऊपर जीरो टॉलरेंस। हमें ध्यान है कि 2004 से 14 के दौर में भारत में कोई ना कोई रोजाना घोटाला निकल करके आता था और लगता था कई बार कई कैबिनेट मंत्री भी जेलों में गए। एक दौर चलने लगा था कि कई बार मजाक होता था कि शायद कभी कैबिनेट की मीटिंग तिहाड़ जेल में करनी पड़ेगी। ये चौदह से लेकर के अब तक का नौ साल का कालखंड हुआ और नौ साल के कालखंड में इस भ्रष्टाचार के ऊपर भी प्रभावी कार्रवाई नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हुई। हम कह सकते हैं कि समाज के अलग किसानों की उन्नति की बातें बहुत हुई होंगी, लेकिन इस नरेंद्र मोदी जी की सरकार में पहली बार किसान सम्मान निधि शुरू करते हुए छः हजार रुपये किसान के खाते में पहुंचे, इसको सुनिश्चित करना हम काम किया। हर बार एमएसपी को हर फसल से पहले बढ़ा करके देना, ये लगातार उस दौर को बढ़ाने का काम नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। ऐसे फिर बाह्य सुरक्षा या आसपास के देशों के साथ हमारे संबंध, इस दौर में भी बाह्य सुरक्षा के नाते से कभी पाकिस्तान देखते थे, कभी वो आते थे भारत के सैनिकों के सिर कलम करके चले जाते थे। अब हालत यह है कि आने के बाद भी अगर किसी ने हमला किया तो उसको हमने चाहे सर्जिकल स्ट्राइक की, एयर स्ट्राइक की, उस सब के माध्यम से आज पाकिस्तान की हालत है कि वो सोच नहीं सकता। यहाँ तक कि चीन भी जो परेशान करता था, चाहे डोकलाम का विषय होगा, अरुणाचल प्रदेश का होगा, लद्दाख के क्षेत्रों में होगा, उन सब क्षेत्रों में वहीं पर उसको रोक करके आज चीन को अपनी सीमा में केंद्रित करने का काम नरेंद्र मोदी की सरकार में होगा।
थोड़ा सा अगर प्रकाश, आप rajasthan की राजनीति से जुड़े हुए हो, rajasthan और हरियाणा दोनों में ज्यादा चुनाव दूर नहीं है। rajasthan की राजनीति को लेकर अभी ये बात आई थी कि Modi जी का दौरा था, किसी स्टेट लीडर्स को वेटेज नहीं दिया गया, ऐसी बातें वहां से आ रही है निकल निकल करके। यहाँ पर भी जब हम देखते हैं, दूसरी जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखते हैं, तो Modi जी पर सेंट्रलाइज है पूरा सिस्टम। तो क्या भाजपा rajasthan हरियाणा सब जगह Modi जी के नाम पर ही मैदान में उतरेगी या डिसेंट्रलाइज करके क्षेत्रीय नेताओं के नाम पर भी वोट मांगे जाएंगे?
भारतीय जनता पार्टी एक कार्यकर्ता आधारित दल है, विचारधारा के आधार पर दल चलता है। हमारे यहाँ एक श्रेणी चलती रहती है कार्यकर्ताओं की और वो दौर लगातार बढ़ता रहता है, उसी हिसाब पार्टी काम करती है। आपने एक विषय का संदर्भ दिया, मैं rajasthan से आता हूँ और जिस पिछले कार्यक्रम की आपने चर्चा की है, पार्टी के स्टेट लाइन के सारे बड़े नेता एक मंच पे थे, एक साथ थे और सबको पूरा सम्मान, जितना ड्यू होता है उनका पूरा उनको सम्मान था। कहीं भी ऐसी स्थिति है तो पार्टी में ना कोई संवादहीनता है, ना किसी प्रकार का विघटन या किसी प्रकार की आपसी चीज़ है। हम सब मिलजुल करके rajasthan में काम कर रहे हैं।